सत्ताईस नक्षत्रों में से अनुराधा नक्षत्र का जो नंबर है वो है सत्रह। वैदिक ज्योतिष के हिसाब से अनुराधा नक्षत्र के स्वामी शनिदेव हैं और राशि के स्वामी मंगल हैं, इसलिए इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातकों पर इन दोनों ही ग्रहों का प्रभाव होता है। इनके देवता मित्रदेव हैं। मित्रदेव मैत्री, सौम्यता और विश्वास देने वाले होते हैं। आकाशमंडल में अनुराधा तीन या चार सितारों का समूह मंडल है। अनुराधा नक्षत्र के चारों चरण वृश्चिक राशि में होते हैं, इसलिए जिन लोगों की राशि वृश्चिक होती है उनका नक्षत्र अनुराधा होता है। इसका प्रतीक कमल, सुंदर और कोमल पुष्प होता है। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले लोग साहसी होते हैं, दृढ़ निश्चयी होते हैं, लेकिन जिद्दी भी देखे जाते हैं। बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षा भी इनके अंदर होती है। आत्मविश्वास से भरे हुए होते हैं। कई बार ये दोहरी विचारों के भी शिकार हो सकते हैं, लेकिन भाग्यशाली होते हैं। इस नक्षत्र के स्वामी शनि ग्रह हैं, जो न्याय के देवता हैं और लोगों को उनके कर्मों के हिसाब से फल देते हैं। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातकों पर शनि महाराज की खासा कृपा होती है। हर मामले में ये सोच विचार करते हैं और इसी कारण कई बार पीछे भी रह जाते हैं। इन पर मंगल का प्रभाव होने के कारण ये ज़्यादातर साहसी, पराक्रमी और ऊर्जावान होते हैं। हालांकि इनके जो दोस्त होते हैं वो बहुत सीमित होते हैं। ये अपने दोस्तों के लिए बहुत कुछ करने के लिए हमेशा ही तैयार रहते हैं। जीवन में किसी भी बाधा से ये निराश नहीं होते। कम उम्र से पैसा कमाना शुरू करते हैं। संघर्ष होता है इनके जीवन में, सब कुछ आसान नहीं होता है। जब भी इन्हें प्रॉपर अपॉर्चुनिटी मिलती है तो इसका फ़ायदा ये उठाते हैं। अनुशासन के पक्के होते हैं, हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार होते हैं। दिखावटी दुनिया इन्हें कतई पसंद नहीं। उत्साही होते हैं, खुलकर अपनी बात लोगों के सामने रखते हैं। किसी का भला कहना, बुरा कहना तो भी ये बेझिझक कहते हैं, क्योंकि बातों को घुमा फिरा कर कहने की इनकी आदत ही नहीं है। हालांकि परिस्थितियों को संभाल लेते हैं। ये जो महिलाएं होती हैं इस नक्षत्र में जिनका जन्म होता है, उनके भी अच्छे खासे दोस्त होते हैं, सामाजिक होते हैं। इनमें नेतृत्व क्षमता भी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए टीम लीडर या फिर कोई ऐसा काम जिसमें लीडरशिप क्वालिटीज़ की ज़रूरत होती है तो ये बहुत अच्छा करते हैं। पढ़ाई में भी ये काफ़ी मेहनत करते हैं। माता पिता के साथ अच्छे संबंध होते हैं, हालांकि पिता के साथ जो है वो थोड़ी अनबन हो सकती है। पुरुष थोड़े पुराने विचारों के होते हैं। अनुराधा नक्षत्र में जन्मे लोगों को अपने रिश्तों का खासा ध्यान रखना होता है। स्वास्थ्य के लिहाज से देखें तो अनुराधा नक्षत्र में जन्म लेने वालों का स्वास्थ्य अच्छा रहता है, लेकिन दांतों की समस्या, सर्दी और कब्ज की शिकायत हो सकती है, सिर दर्द हो सकता है, नींद नहीं आ सकती है। कुछ नेगेटिव एस्पेक्ट्स की बात करें अगर अनुराधा नक्षत्र की, तो ये बहुत जल्दी जो हैं वो बेचैन हो जाते हैं, क्रोधी हो जाते हैं, गुस्सा करने लगते हैं, बहुत ज़्यादा जो है क्रिटिक हो जाते हैं। महिलाएं जो हैं वो बहुत ज़्यादा अपेक्षा रखने वाली होती हैं। इन्हें कई बार परेशानियों का सामना करने में दिक्कतें भी होती हैं। चूँकि ये बहुत क्लियर बोलते हैं सभी चीज़ों को, इसलिए कई बार दूसरे लोग इनसे नाराज़ भी हो जाते हैं। बहुत कम इनके मित्र होते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पष्ट बोलने के कारण इनकी मित्रता सबसे टिकती नहीं। ये दूसरों पर हालांकि अपना प्रभाव ज़रूर डालते हैं। विदेश यात्रा जो है ये करना इनके लिए बहुत शुभ होता है। ज़्यादातर जो है टूरिज़्म का जो बिज़नेस है या फिर डेंटिस्ट जो होते हैं या फिर वैज्ञानिक, मैथमेटिशियन, एस्ट्रोलॉजर, फोटोग्राफर, कोई ऐसे जो कि मनोवैज्ञानिक हैं, राजनयिक हैं, ऐसे काम जो हैं अनुराधा नक्षत्र के लोगों को बहुत ही सूट करता है।